आज की ये वीडियो हम सभी small YouTube creators के लिए है कि आप YouTube पे YouTuber बनने के लिए struggle कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको थोड़ा सा motivation देखी जब मैंने अपना YouTube career start किया था तो 2019 में मैंने ये वीडियो बना के रखा हूँ तो ये वीडियो मैं आज upload कर रहा हूँ आप लोग के सामने ऐसा नहीं है कि सिर्फ YouTube पे आप YouTuber बनना चाहते हैं तब ही आप इस वीडियो को देखें नई, लाइफ के किसी भी फेज में हमको motivation की ज़रूरत होती है ये वीडियो भले पुरानी है लेकिन आप इसको end तक देखिए एकदम मैंने इस वीडियो को दिल से बनाया है और ये वीडियो आपको बहुत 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 ज़्यादा motivation देगी बस आप end तक देखिएगा ये मत सोचेगा कि पुरानी वीडियो इस चैनल पे मैं बीच बीच मोटिवेशन लाता रहूँगा क्योंकि लाइफ के हर फेज में हम लोग demotivate हो जाते हैं और यूट्यूबर की लाइफ में ऐसा motivation बार बार हमको चाहिए रहता है उसलिए बीच बीच में मैं अपने इस चैनल पे आप लोग को motivation लाता रहूँगा motivation देते रहूँगा ताकि आप अपने यूट्यूब लाइफ में बहुत आगे तक बढ़आए तो बस बात खतम करता हूँ और वीडियो आप पुरा end तक जरूर देखिएगा यह मत सोचेगा पुराना है आप सुनिये पहले आपको अच्छा लगेगा और अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजेगा और लाइक कीजेगा देखिए हर साल की तरह यह साल भी निकल गया and it's a known fact that 80% of new year's resolutions fail but this year it's a time to leave the failing to others जी हाँ अब वर्ष 2019 आ चुका है और हर बार की तरह इस बार भी चीजें कितनी तरीके से बदली हैं आपने देखी ही होंगी खेर चलिए मैं शुरुआत करता हूँ राजनीती से पांच राज्यों में अभी विदान सभा चुना हुए और कॉंग्रेस सरकार ने अपना दबदबा बनाते हुए खुद के लिए 2019 का क्या स्टार आगाज किया है जहां दो वर्ष पहले यूटूब को इंडिया के मैकसिमम लोग जानते भी नहीं थे वहीं आज देखिए कि क्या खुबसूरत आगाज हुआ है कि अब हर कोई यूटूब से अंगिना चीजें सीक रहा है तो जैसा कि हर साल ही होता है इस साल भी आपके पास पूरे 365 दिन है यार पूरे 365 दिन और इन 365 दिन का मतलब ये है कि आपके पास किसी भी काम को करने की मिनिममम 365 उपरचिनिटीज तो है ही एक बार फिर से एक नए वर्ष का आगाज हुआ है आप अपनी मंजिल पर पहुँच कर तो देखो कितने लोगों का दिल जलका राक हुआ है विकोज देर आ सो मैनी पीपल आउट देर वो विल टेल यू देट यू कांट बट वोट यू एव टू गॉट तो डू इस टर्न आराउंड एंड से वोच मी गल्फ्रेंड रूट गई है रूट जाने दो बॉइफ्रेंड ने चीट किया है जाने दो यार आपको याद करके वो एक दिन खुदी रोएगा कंगाली ने पूरी तरह से आपको घेर लिया है अब तो लगने लगा है कि बस सूसाइट कर ही लिया जाए बगल वाले अंकल, आंटी, चाचा, फूफा, ताई जी और सभी कोई शोर मचाने लगे हैं तो सुनो, ये शोर आपके जीतने का आगास है एक बार आप सिर्फ अपने अंजाम तक तो पहुँचो और फिर देखो कितनी खामोशी होगी आपकी तो वाहवाही होगी और इन सभी बेवकूफ लोगों की जिन्दगी में बहुत बड़ी तबाही होगी और एक बात हमेशा याद रखना मेरे भाई कि जिसे आप अंत समझ कर छोड़ जाते हो असल में वहीं से तो आपकी सफलता का आगाज है पर नहीं, मुसीबतें आने पर तो आप वो काम छोड़ देते हो ना बस वहीं से तो आपकी हार है जिसे आप दूर से पत्थर समझते हो अरे पास जाकर तो देखो यार असल में वह खिलता हुआ एक बेहत खुबसूरत गुलाब है यू नो वाट आप हर कहानी को उसके अंजाम तक पहुँचाने का माददा रखते हो और पता है क्यों क्योंकि अगर आपके दिल में वह आग नहीं होती न तो आप इस वीडियो को अब तक देखते ही नहीं आप एक लो नहीं हो जो हलके से जोंके से बुच जाओगे अरे आप तो एक आग हो जो हलकी सी हवा से भी और तेजी से जल जाओगे सो मेरे सारे भाईयों और प्यारी प्यारी बेहनों अब इस नहीं वर्ष में मेरे साथ एक न्यू रेजोलूशन लो कि अब की बार मैं अपने सपनों को चेज करूँगा दूसरों की लाइफ में क्या चल रहा है वो जहांकना बंद करके मैं खुद के उपर काम करूँगा और इस वर्ष मैं अपनी एक बुरी आदत को डेक डाउन करूँगा और अब जरा ध्यान से सुनिएगा आगाज नहीं तो अंजाम कैसा कोई शब्द नहीं तो आवाज कैसा कोई किस्सा नहीं तो कहानी कैसी जब कोई राजा ही नहीं तो रानी कैसी आप चले ही नहीं तो भटके कैसे अगर आगाजी नहीं किये तो अंजाम कैसे तो दोस्तों इस नए वर्ष की आपको धेल सारी शुब कामना है मैं इश्वर से कामना करता हूँ कि वो आपको वो सारी चीजें मोहिया कराए जिसके आप काबिल है और मैं आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूँ जिन्नोंने मेरी पिछली वीडियोस देख के इस चैनल को सब्सक्राइब किया है आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स देख के दिल को वाकई बहुत सुकून मिलता है आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईए और एक खास बात कुछ कीजिए ना कीजिए इस वीडियो को दबा के शेयर कीजिए क्योंकि हम एक human being है और हम बाकी सभी चीजों से इसलिए ही अलग हैं क्योंकि हम एक दूसरों की मदद करते हैं तो हमेशा किदर है खुश रहिए और खुशियां बांटते रहिए और सबसे जरूरी बाद जो होगा जूम करके देखा जाएगा बोलते रहिए धन्यवाद